नमस्कार, प्राइम टीवी के खास कार्यक्रम shakhsiyat में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। इस कार्यक्रम में हम आपको मिलवाते हैं ऐसी shakhsiyat से जिनके जीवन की कहानी सुनकर आपको प्रेरणा मिलती है, जिनके संघर्ष को जानकर आप भी संघर्ष के लिए प्रेरित होते हैं और साथ ही साथ आने वाली सफलता के लिए भी आप निडरता से चलते चले जाते हैं। और इसी कड़ी में आज हमारे साथ सीतापुर से विधान परिषद सदस्य पवन सिंह चौहान जी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, जो कि अपने जीवन के संघर्षों की कहानी बताएंगे, बताएंगे कि कैसे उन्होंने अपने बचपन से ही संघर्ष करे और आज वो इस मुकाम पर पहुंच गए हैं जो सभी के लिए प्रेरणादायक स्रोत है। सर, आपका हमारे इस खास कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत नमस्कार, बहुत नमस्कार।
तो सबसे पहले तो हम जानना चाहेंगे आपके जीवन के उन संघर्षों के बारे में जिनको आपने बचपन से देखा है।
देखिए, मुझको लगता है कि हर व्यक्ति के जीवन में कहीं न कहीं संघर्ष आता है, उस संघर्ष से बहुत सीखने को मिलता है। हमको लगता है पॉजिटिविटी से जिया जाए तो बहुत संघर्ष बड़े सीख देखे जाते हैं। बचपन में पैदा हुआ ज़मींदार खानदान में। ज़मींदार खानदान पैदा होने के बाद स्थितियाँ ख़राब हुई, इतनी ख़राब हुई कि सब्जी बेचने की स्थिति आ गई हमारी। और फिर मैंने सब्जी भी बेची और गेहूँ है, धान है, टमाटर है और बाकी खरबूजा है, इस तरह बेचते थे, मतलब वहाँ पर उगाते थे। उसके बाद फिर मंडी में जाके बेचते थे। बेचने के साथ साथ में फिर मैंने क्या किया कि उसके साथ में जो कुछ पैसे इकट्ठा कर लिए तो लगा कोई परमानेंट business होना चाहिए जहाँ पर हम एक, एक रेगुलर व्यवसाय कर सकें। तो रेगुलर व्यवसाय के उस पर सात सौ रुपये जमा, जमा पूंजी इकट्ठा कर पाए थे। फिर उसमें हम लोगों ने एक चाय की दुकान छोटी सी खोली और चाय की दुकान से फिर सफ़र चल निकला। फिर उसके बाद में हम उसको लगता है कि छः सात महीने में मैंने सात हज़ार रुपये कमाए, तो उससे परचून दुकान खोली और परचून दुकान में फिर कम करीब हमको एक साल में करीब पंद्रह बीस हज़ार रुपये कमा लिए। फिर एक कपड़े की दुकान खोल दी, फिर और थोड़ा बहुत पैसे कमाए, फिर एक हिंदुस्तान लीवर की एजेंसी ली। तो ये हमारा रहा कि कॉन्फिडेंस सहित कोई भी काम पकड़ते थे और छोड़ना, कोई काम को पकड़ करके फिर उसको सक्सेस करके फिर दूसरे काम को पकड़ना और फिर उसमें फिर सक्सेस पाना, ये बहुत क्रिटिकल होता है। और बहुत ही हम उसको लगता है उस ज़माने में ऊपर वाले की बड़ी कृपा रही होगी, तभी हम business पकड़ना, फिर सक्सेस करना, फिर छोड़ना, फिर पकड़ना नए business की तरफ, ये बड़ा क्रिटिकल होता है। इसमें हमारे ऊपर वाली कृपा रही कि भरोसे के साथ काम करते थे कि हंड्रेड परसेंट हम सक्सेस होंगे ही। कारण सिर्फ एक रहता था कि हम ये जानते थे कि अगर मैं समाज के लिए कुछ देने की प्रवृत्ति हमारे अंदर है और कुछ सेवा भावना हमारे अंदर है तो निश्चित है नीत और नियत का फल निश्चित मिलता है। जैसी हमारी नियत होती है वैसी बरकत होती है और भाव का प्रभाव पड़ता है। हमारे भाव बड़े पवित्र होने चाहिए और हमको लगता है कि ऊपर वाली कृपा रही होगी तो इतनी कम एज में तो पता नहीं चलता हम क्या हैं, कैसे हैं, कैसी नियत है, कैसे हमारे भाव हैं, लेकिन ये भाव अच्छे थे, उसको मुझे लगता है इसलिए नए नए business पकड़ते थे और उसको सक्सेस करते थे। बड़ा आनंद आता था लोगों की सेवा करने में। तो मुझको लगता है उसका कहीं ना कहीं प्रदर्शन रहा है कि ज़िंदगी में संघर्ष भी मैंने एंजॉय किया। और अब आपको लगता होगा कि अब सर संघर्ष था तो बड़े परेशान रहते होंगे, अब एंजॉय कर रहे हैं, ऐसा तभी नहीं था।
हम तब भी इसी तरह मज़े लेकर ज़िंदगी जीते थे और आज भी उसी तरह मेहनत करता हूँ। तब भी मैं पंद्रह से अठारह घंटे काम करता था, आज भी पंद्रह से अठारह घंटे काम करता हूँ। मुझको लगता है कि हर व्यक्ति को मेहनत के अलावा कोई दूसरा शॉर्टकट नहीं है, ये मैंने सीख लिया था बचपन से। तो उसके लिए समाज और अपना व्यवसाय को कनेक्ट करते थे कि हम अपने व्यवसाय से समाज को क्या-क्या दे सकते हैं। बाई प्रोडक्ट में समाज भी हमको देता था, ये सीधा फंडा है बिल्कुल। तो गिव एंड टेक।
यानी आपने कभी रुके नहीं और मेहनत करते रहे।
हाँ।
अगर आपकी शिक्षा की बात करें, क्योंकि आप बहुत ही परेशानियों से जूझे हैं, कई कठिन परिस्थितियों को आपने देखा है, तो इसके साथ साथ शिक्षा कैसे ग्रहण करी, किन किन परेशानियों का सामना करा और कितनी परेशानी?
हम्म। हम्म। दो दो जी जी दो चीज़ें रही। हम नाइन्थ में मैं दुकान बैठना शुरू कर दिया था और नाइन्थ में फिर दुकान बैठते थे और कभी कभी स्कूल जाते थे, लेकिन ये भरोसा रहता था कोई फेल करने वाला इस दुनिया में पैदा नहीं हमको, क्योंकि मुझको अपनी मेहनत भरोसा था कि हम अगर रात में पढ़ेंगे और सुबह जाकर एग्जाम दे आएंगे तभी पास हो जाएंगे, इतना भरोसा था अपने ऊपर। तो वो भगवान की कृपा भी रही कि हम बढ़िया जो उस वक्त दिशा और गेस्ट पेपर कुछ आते थे, उन गेस्ट पेपर लेते थे अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट फील्ड के और उसको पढ़ते थे, रात में पढ़ते थे और एक दिन दो दिन पढ़ाई तैयार तैयारी करते थे और जाके एग्जाम दे आते थे। और ये भरोसा रहता था कि पास निश्चित होंगे, क्योंकि जो पढ़ते थे बड़े मन से पढ़ते थे। मुझको लगता है कि कहीं ना कहीं ऊपर कृपा रही कि जब क्लास एट्थ में मैं रेगुलर स्टूडेंट में था तो पूरे डिस्ट्रिक्ट में नाइनटीन पोजीशन हमारी थी। और उस वक्त हम लोग सोचते थे, कोई बच्चे सोचते थे, हम भी सोचते थे कि फर्स्ट डिवीजन पास हो जाए तो बड़ी बात होगी, बड़ा अच्छा लगेगा हमको, लेकिन ये नहीं पता था कि हम टॉप करेंगे। तो हम लोग अंडर एस्टिमेट लोग गाँव वाले करते थे कि ये सेकेंड डिवीजन बच्चा पास हो जाएगा, हम भी सोचते थे कि second division first division pass हो जाएंगे, लेकिन जब हमारा रिजल्ट निकला तो पता मेरिट में हमारा नाम आया। तो मुझको लगता है कि आदमी अपने कर्म के अनुसार लगातार काम करता जाता है तो सक्सेस भी उसी अकॉर्डिंग उसको मिलती रहती है, बशर्ते वो उम्मीद करे ना करे वो अलग की बात है, लेकिन वो सक्सेस तो हंड्रेड परसेंट मिलना ही मिलना है। जो भी कर्मशील व्यक्ति इस दुनिया में है सबको मिलेगी।
मेरिट में आने के बाद आपने चाय का बिजनेस, आपको ये नहीं सोचा आपने कि आपको ही डॉक्टर इंजीनियर बनना है, हालातों से जूझते हुए आपने छोटा सा बिजनेस शुरू किया, आगे बढ़े। तो क्या आपका सपना था कि आपको business ही आगे बढ़ाना है या फिर इस छोटे-छोटे काम से पैसा इकट्ठा करके आगे की पढ़ाई करनी है?
दो चीज़ें थी हमारे, मैंने बचपन सोच लिया था कि business ही करना हमको, नौकरी नहीं करना है। मतलब ये तो पक्का था हमारा, बचपन से सोच लिया था कि नौकरी तो नहीं करना है। तब इसी मैंने छोटी सी पूंजी में इकट्ठा करके नए नए बड़े बड़े जो व्यवसाय थे उनके मैं बैठ के कैलकुलेशन करते रहते थे कि इतने का ये होगा, इतने का ये होगा। बहुत सारे business में कैलकुलेशन करते थे। उसमें एक फील्ड हुआ करता था कि इतने फावड़ा होंगे, इतने की लेबर आएगी, इतने की चिमनी बनेगी, इतने की ज़मीन लगेगी। तो उसमें बैठ के हिसाब लगाते थे कि इतने प्रोडक्शन कास्ट आएगी, इतना प्रॉफिट होगा, तो बड़े खुश होते थे। तो हर एक business को करने के लिए मुझको लगता है उसकी जब कोई रूपरेखा बनाता रहता है तो ऊपर वाला भी मदद करता है, वहाँ पर सपोर्ट कर देता है, उसी तरह के लोगों को मिला देता है उसी तरह के क्राइटेरिया के लोग भी मिलते हैं, सपोर्ट भी मिलता है और इन्वायरमेंट बन जाता है। तो मैंने जब बिल्कुल पूंजी नहीं थी हमारे पास में, तब मैंने सोचा था भट्टे के व्यवसाय में, और फिर ऐसा सरकार टाइम बना कि भट्टा मालिक बने और एक नहीं बने, फिर हर साल एक खोलते चले गए। एक लोग एक खोलते हैं, फिर रुक जाते हैं, फिर कमाते हैं, फिर खोलते हैं। मैंने सोच लिया था हर साल एक भट्टा खोलना, तो लगातार मैं पाँच साल तक पाँच भट्टा खोलता चला गया और उसी में कमाई करते गए, खोलते गए। और जबकि बीस बीस हज़ार रुपये दोनों उधार लिया और उधार लेकर के फिर भट्टा मैंने ज़मीन उधार, लेबर उधार, भट्टा उधार, मतलब सब कुछ उधार लेकर काम शुरू किया और भगवान ने पैसे कमाई हुई और फिर धीरे धीरे व्यवसाय चल निकला और अच्छी प्रॉफिट ऑफ मार्जिन के साथ और अच्छे लेवल के साथ हम काम बढ़ोतरी होती, होती चली गई लगातार।
यानी पूरा कैलकुलेशन से आपने business किया।
हाँ बिल्कुल, और मज़ा आता है क्योंकि हम जानते हैं ना, एक ब्रिकफील्ड पर कम से कम 400 लोगों को परोक्ष अपरोक्ष में सीधा रोजगार मिलता है। तो मैं जब ब्रिकफील्ड भी खोलते थे तो ये सोच खोलते थे कि एक भट्टे में कम से कम 400-500 लोगों को रोजगार मिल जाएगा, ये सोच खोलते थे। पैसा दिमाग में कभी नहीं रहता था। ये रहता था कि 500 लोग आएंगे, हमसे मिलेंगे, तो वो मिलेंगे और नमस्कार करेंगे और उनकी हम कहीं ना कहीं एक जीवन यापन का एक जरिया बनेंगे, ये सोच करते थे। और पैसा तो हमको लगता है बाई प्रोडक्ट आ ही जाता है। हमको लगता है कोई भी व्यवसाय अगर किया जाए, रोजगार को सोच किया जाए और जितना ज़्यादा रोजगार हम देने की कोशिश करेंगे उतना ज़्यादा हमारा, हमारी ग्रोथ होती है और समाज की में हमारी जो पारदर्शिता होती है, स्वीकारता बढ़ती चली जाती है। अगर मैं समाज को देखते हुए काम करता हूँ तो।
तो समाज से आपने कुछ लिया है तो समाज को आपने बहुत कुछ दिया भी है। आपने इतना बड़ा शिक्षण संस्थान खोला, आपने एसआर ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन चला रहे हैं, तो इसकी प्रेरणा कहाँ से मिली?
हम्म।
बच्चों को शिक्षा देना ही आपका एक मेन उद्देश्य था या फिर प्रॉफिट भी था?
नहीं, दो चीज़ें थी। हाँ, मुझको लगता शिक्षा देना मेरे, अब हमको जब शिक्षा लाइन में आए तो हमको लगता हमारा जो जन्म हुआ है तो समाज के विभिन्न वर्गों को सेवा करने के लिए हमारा जन्म हुआ, ये हमको लगता है। उसमें एक शिक्षा भी है। शिक्षा के लिए मैं इसलिए ज़्यादा अच्छा कर लेता हूँ, उसको कोई भी काम करता हूँ बड़ा अच्छा से कर लेता हूँ। उसका एक पीछे रीज़न है कि आज हमारा एस आर ग्लोबल स्कूल है। एस आर ग्लोबल स्कूल हिंदुस्तान का इकलौता स्कूल है जहाँ सिंगल कैंपस में दस हज़ार बच्चे हैं। वो दस हज़ार बच्चे हम उसको सी बी एस ई बोर्ड में आज भी पूरे प्रदेश में क्या पूरे देश में कहीं नहीं। और जो बच्चा हमारा पढ़ने आता है वो 75 किलोमीटर से दूर दूर से बच्चे पढ़ने आते हैं, तो अप एंड डाउन मिला करके डेढ़ सौ किलोमीटर हुआ। और इतने सारे बच्चे, इतना सारे प्यार बच्चों को मिलता है। मैं ताजुब करता हूँ कि वो अपने पेरेंट्स को छः साल की बिटिया हमारे यहाँ नाम लिखाता है, कोई अठारह साल की बेटी को लेकर, लेकर, लेकर आता है। तो इतने दूर दूर से बच्चे आना एक बड़ी बात है और उनको सेवा करने के लिए हमको विशेष मौका मिला हुआ है। और जब कोई सेवा करने का मौका मिलता है मैं बख्शता नहीं, छोड़ता नहीं, फिर फिर जम के सेवा करता हूँ। जैसे बच्चे हमको मिले तो सुबह प्रेयर उनको करानी है, वो घर से निकलते हैं तो अपने मम्मी पापा के पैर छू के निकलते नहीं निकलते, इसका पूरा फॉलोअप लिया जाता है। हम बात भी करते हैं, संस्कार सिखाते हैं। तो संस्कार, रोजगार और शिक्षा, शिक्षा संस्कार रोजगार, तीन हमारे नारे हैं, उद्देश्य हमारा है। अब स्वास्थ्य भी जोड़ लिया उसमें, पर्यावरण जोड़ लिया उसमें।
तो ये जब लगातार चीज़ें होती हैं तो मुझको लगता है कि जब इस बच्चों के जो संस्कार आते हैं, ये जब बच्चा घर से पैर छू के निकलता है, मम्मी पापा का आशीर्वाद निकलता है। आजकल अब देख रहे होंगे माहौल क्या है कि अपने मम्मी पापा के जब बड़े बच्चे हो जाते हैं, पैर छूने में शर्माते हैं, अकेले में छू लेंगे, पूरे सामूहिक में या किसी फंक्शन में नहीं छू पाते हैं, वो थोड़ा हेजिटेट करते हैं। इस शर्म को मैं ख़त्म कर रहा हूँ। दूसरा, हर बच्चे को एक कबड्डी जैसे हमारे गेम, छोटा सा बात कर रहा हूँ, कबड्डी है, तो हर गर्ल्स को कबड्डी खेलना हमारे यहाँ अनिवार्य है। इसलिए खिलाता हूँ कि जब लड़की कबड्डी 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 बोलती है तो छः सात लोग आगे पकड़ने वाले होते हैं, वो जब लड़की बोलती है तो वो सबके ऊपर निगाहें रखती है, कौन हाथ पकड़ने वाला है, कौन पकड़ने वाला है, कौन पैर पकड़ने वाला है, किसकी निगाहें कहाँ हैं, उसको टच करके भागती है। जब पाला छूने की कोशिश करती है और कोई टांग पकड़ लिया, कोई किसी ने हाथ पकड़ लिया, तो वो सबको खींचते हुए पाला तक लेकर आती है। तो उससे छः लोगों के से लड़ने की उसके अंदर पावर बन गई। उसको लगता है मैं छः लोगों को अकेले डिफीट करके आ रही हूँ, एक कॉन्फिडेंस मिलता है। ज़िंदगी में कब जब कभी भी इसको जरूरत पड़ेगी तो उसके अंदर वो भरोसा काम आएगा जिसकी वजह से अपनी जीवन रक्षा कर पाएगी, अपने स्वाभिमान रक्षा कर पाएगी। इसलिए लड़कियों को कबड्डी खिलाता हूँ, हर लड़की को गेम्स खिलाता हूँ, कोई भी क्रिकेट हो, वॉलीबॉल हो, फुटबॉल हो, हर गर्ल्स हो या बॉयज़ तो खिलाता ही खिलाता हूँ कंपलसरी हमारे यहाँ। तो बॉयज़ गर्ल्स को गेम्स में ज़्यादा पार्टिसिपेट करवाता हूँ ताकि उसके अंदर कॉन्फिडेंस आए। और जब शारीरिक शक्ति उसके पास मजबूत रहती है, विवेकानंद कहा करते थे कि जब शारीरिक शक्ति हमारे पास मजबूत होती है तो मानसिक शक्ति भी हमारा सपोर्ट करती है। तो शारीरिक के साथ में मानसिक शक्ति को मेंटेन करने के लिए एकेडमिक भी बहुत अच्छा कराता हूँ, योगा कराता हूँ, प्राणायाम कराता हूँ, बच्चों को डांस सिखाता हूँ। ये कंपलसरी हर बच्चे को, हर बच्चा माइक पर स्पीच भी देता है, भले क्लास टू का बच्चा है वो भी दो मिनट या तीन मिनट की माइक पर स्पीच देगा, उसका जो माइक फेयर खत्म होना है। तो ये भी मैं लगातार उन बच्चों को पार्टिसिपेट कराता रहता हूँ ताकि बच्चा अपनी कॉन्फिडेंस से ज़िंदगी जी सके। और इतने सारे गेम की जब पार्टिसिपेट करता है तब बच्चे को घर में रोक नहीं सकते हो आप। हमारे यहाँ जो अटेंडेंस होता है करीब 95 टू 98 परसेंट अटेंडेंस मिनिमम रहती ही रहती। 98 परसेंट ये अटेंडेंस रहना बड़ी बात, दस हज़ार बच्चे हों 98 परसेंट अटेंडेंस मेंटेन हो, ये और बड़ी बात है। उसका सिर्फ रीज़न एक है कि हम बच्चों को हर एक गेम में इन्वॉल्व करता हूँ, डांस में, सिंगिंग में, म्यूजिक में, हर फील्ड में सब पार्टिसिपेट कराता हूँ।
यानी हर फील्ड में आप बच्चों को सक्षम बनाना चाहते हैं।
तो वो बच्चा इंटरेस्ट से घर से पढ़ने आता है यहाँ कि एक उसको पता है कि एक घंटा हमको मस्ती करने को मिलेगी। मस्ती मतलब होता है कि सीखने को मिलेगा कुछ ना कुछ, एक नई चीज़ हमको पर, आ, मैं विधा सिखाता हूँ, स्विमिंग भी सिखाता हूँ। तो, तो हर बच्चा कुछ ना कुछ सीखने के लिए आता है। इसलिए बच्चा अपने घर पे नहीं रुकना चाहता है, कॉलेज आना चाहता है। इसी वजह से हमारे दस हज़ार से ज़्यादा बच्चे आ गए। ये यही के रीज़न हमको लगता है।
एक किस्सा ये भी बताया जाता है कि आपका जब समय खराब था, जब आप अच्छी परिस्थितियों से नहीं जूझ रहे थे, तो आपको एक बार फीस देने के लिए पनिशमेंट भी मिली थी, जब आप समय पे फीस नहीं दे पाए थे।
हम उसको हाँ जी जी हमको लगता है
तो क्या आप अपने संस्थान में ऐसी चीज़ें अवॉइड करते हैं कि बच्चों के ऊपर कभी भी, बच्चों के पेरेंट्स के ऊपर कभी भी प्रेशर ना किया जाए फीस के लिए?
नहीं, बच्चों के पेरेंट्स अगर पैसा नहीं बनेंगे तो पैसा नहीं जमा करेंगे, ये सीधा फंडा है। लेकिन बच्चों पर हम प्रेशर नहीं बनाते।
हम बच्चों के पेरेंट्स पर प्रेशर बनाते हैं, हमारे फ़ोन जाएगा, उनसे कॉल करेंगे या फीस जमा करिए, वो तो ठीक है, लेकिन बच्चों पर हम लोग नहीं करते, क्यों? बच्चे की गलती भाई, बच्चों बेचारा पेरेंट्स आते हैं या गार्जियन आते हैं, उसका नाम लिखाते हैं, वो टीचर और बच्चे का जो कम्युनिकेशन होना चाहिए वो बड़ा प्यारा रखता हूँ मैं। और जो फीस के लिए कॉल भी करते हैं वो भी हमारी एक काउंसलिंग टीम होती है, वो कॉल करती है, ना कोई टीचर कॉल करता है। उसका एक मेन रीज़न है कि जो टीचर और गार्जियन के बीच में समन्वय अच्छा रहे, बच्चा शिष्य और गुरु का समन्वय अच्छा रहे, तालमेल अच्छा रहे, इस वजह से उनका फीस में प्रेशर नहीं डालता हूँ। वो हमारी अलग टीम है, अलग बात करती है, गार्जियन है और वो हमारी काउंसलिंग टीम है, वो आपस में बात करती रहती है। तो इस वजह से एकेडमिक माहौल बड़ा अच्छा रहता है हमारे यहाँ। इसी
आपने वो फेज़ फेस किया है, आपने वो माहौल देखा है कि जब एक बच्चे को कई बच्चों के साथ ऐसे बोला जाता है, डांटा जाता है या टोका जाता है, तो बच्चे के मन में एक अलग भावना उत्पन्न होती है। तो क्या सभी स्कूलों में ये चीज़ फॉलो होनी चाहिए?
मेरे हिसाब से बच्चों पर बहुत प्रेशर नहीं डालना चाहिए, किसी को नहीं डालना चाहिए।
जी, क्योंकि जब बच्चों को पूरी क्लास के सामने डांटा जाता है तो उनके मन में हीन भावना आती है।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल सही कह रहे हैं।
तो क्या सभी स्कूलों को इस बात का ध्यान देना चाहिए ताकि बच्चों के माइंड पे कोई गलत इम्पैक्ट ना पड़े?
नहीं, हम उसको लगता है मैक्सिमम स्कूल यही करते हैं कि बच्चों के गार्जियन के फ़ोन करते हैं, ना कि बच्चों से मांगते होंगे। शायद एक आध स्कूल होगा कोई माँगता हो, हमको लगता नहीं होगा, हमको ज़्यादा पता नहीं इस बारे में, लेकिन फिर भी मुझको लगता है कि बच्चों से फीस का प्रेशर नहीं बनाना चाहिए। और मैं कोशिश करता हूँ इसको लिए ज़रूर कि बच्चे को इसमें इन्वॉल्व ना किया जाए, पहला। दूसरा है कि बच्चे के अंदर अमीरी गरीबी का बोध आ जाता है। बच्चे के अंदर हमेशा कैंटीन है तो आदमी समोसा खाता है, ये करता है। मैं हमारी कैंटीन में आज भी समोसा पाँच रुपये मिलता है, सिर्फ पाँच रुपये का। तो होता क्या, चलो पाँच रुपये का आदमी एफर्ट कर लेता, महँगी सामान नहीं बेचने देता हूँ। और अवॉइड हमारे पूरे कॉलेज में ये सख्त आदेश है, कोई भी बच्चा मैगी चाउमीन ये जो फास्ट फूड है ये लेकर नहीं आएगा, मैदे से बनी हुई चीज़ है। अगर फल आपको लाना है तो आप अपना बेसिक जो अपना लंच टिफिन लाते हैं उसमें रो, रोटी है, पूड़ी है, सब्जी है, चावल है या फ्राइड राइस है या खिचड़ी है, ये ला सकते हो, साथ में ला सकते हो एडिशनल। लेकिन हम फल लेकर आ जाएं, हम बिस्कुट लेकर आ जाएं या हम चाउमीन लेकर आ जाएं, बिल्कुल अलाउ नहीं। तो होता है कि हमारी जो पुरानी परंपरा थी, जब तक हम मोटे अनाज का खाना नहीं खाते हैं, जब तक हम एक अच्छी हैवी मील नहीं लेंगे या डिनर नहीं लेंगे या लंच नहीं लेंगे या हम ब्रेकफास्ट अच्छा नहीं लेंगे, तो निश्चित हमारी मानसिकता भी अच्छी नहीं हो सकती, क्योंकि हम कहीं वीकनेस दिखाई पड़ती है। और जैसे हमारे यहाँ बच्चे जो जब भी कोई प्रेयर होती है, कुछ होता है, तो बच्चा मस्त खड़ा होकर के आधा घंटा पौन घंटा आराम खड़े होकर के आराम से प्रेयर करता है। एक आध बच्चे कभी कभी दिखाई पड़ता है कि फिर उनको बताया जाता है, काउंसलिंग की जाती है, नहीं बेटा खाना खाएगा ये ऐसे ऐसा नहीं होना चाहिए। हर बच्चे को मानसिक, शारीरिक और हर तरह से उसको हम लोग तैयार करने की कोशिश करते हैं कि बच्चा मजबूत स्थिति में पढ़े और राष्ट्र को तभी निर्माण में वो महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है जब मानसिक और शारीरिक रूप से दोनों तरह से सुदृढ़ हो तब तभी कर सकता वो।
आपको सीतापुर की जनता से काफ़ी प्यार मिलता है, क्या यही वजह रही कि भाजपा ने आपको सीतापुर से ही पहला चुनाव लड़ाया?
हाँ, मुझको लगता है कि हमारी पार्टी बहुत अच्छी पार्टी है और बहुत ही सोच समझ करके वो सिलेक्शन करती है।
और वो उन्होंने देखा, समझा कि भाई वहाँ पर हमारा प्रतिनिधित्व अच्छा हो सकता है, क्योंकि मैं कर्म स्थली हमारी सीतापुर की तो वहाँ पर हमें जन जन से जुड़ा भी था पहले से, तो वहाँ की समस्याओं को से भी मैं जान रहा था। तो अदरवाइज हमारी पार्टी लगातार सब पर काम कर रही है, फिर भी उन्होंने दिया कि जनप्रतिनिधि बन करके जो आम जन की समस्या है उनको आप सरकार तक पहुंचाइए, उनको प्रशासनिक स्तर तक पहुंचाइए, इसके लिए मुझको चुना। तो इसके लिए मैं बहुत आभारी हूँ अपनी पार्टी का। भाजपा पार्टी वैसे भी अंतिम दो तक हर व्यक्ति तक पहुंचने की प्रयास करती है और उसके लिए लगातार आपने देखा होगा कि अब चाहे राशन फ्री फ्री का मामला हो, चाहे भी आपने देखा होगा अभी स्कूल ड्रेस मिल रही थी, चप्पल मिल रहे थे, साथ में इस बार स्टेशनरी के भी पैसे बच्चों के लिए मिला, ये बहुत बड़ा पहल हुई है कि स्टेशनरी पैसे बच्चों को मिल रहा है, ये बड़ी बात है। तो हमारा भले चप्पल, झोला, बैग प्लस ड्रेस के पैसे मिल रहे हैं और पैसे इसलिए दिए जा रहे हैं ताकि बीच में बिचौलिए लोग पैसा ना खा पाएँ। कितनी बड़ी बात है। आज तक सरकारें कभी कभी ऐसे कर देती थी, लेकिन हमारी सरकार हर पैसा, एक एक पैसा गरीब तक पहुंच सके और बगैर भ्रष्टाचार के, इसलिए कैश पैसे देकर के उसके सीधा उसके खाते में पहुंचता है, तो कोई भी बिचौलिया इसमें नहीं हो सकता है। और एजुकेशन पर सेक्टर को ध्यान में रखते हुए इतना ज़बरदस्त तरीके से काम किया जा रहा है कि हमारे प्ले ग्रुप से लेकर के और पीजी तक हर बच्चे को एजुकेशन हर फील्ड में फ्री भी है, बशर्ते दो साल दो लाख रुपए की जो इंजीनियरिंग के एनुअल इनकम कम है उन बच्चों के लिए इंजीनियरिंग फ्री है, एमबीए फ्री है, और बाकी छोटे बच्चों के लिए तो वहाँ पर स्कॉलरशिप है ही है, यहाँ भी सारे बच्चों के लिए स्कॉलरशिप की व्यवस्था की गई है।
जी, राजनीति में आने की प्रेरणा आपको कहाँ से मिली? क्योंकि आपने पहले से सोचा था कि आपको business ही करना है, लेकिन आप राजनीति की तरफ मुड़े, इसका उद्देश्य?
सबसे बड़ा उद्देश्य मैंने पहले बता चुका, समाज को देखते हुए मैंने सारे आज तक व्यवसाय किए कि समाज की की लोगों की जो ज़रूरत है उसको मैं गुणवत्ता परक और कम पैसे में कैसे प्रोवाइड कर सकें, ये मेरी सोच थी बचपन से। फिर उसको देखते हुए फिर मुझको लगा कि अब जनप्रतिनिधि के रूप में समाज के लिए मैं कैसे कैसे हर क्षेत्र में काम कर सकता हूँ। अभी जैसे हमारा नैमिषारण्य के लिए वृक्षारोपण बहुत ज़बरदस्त कर चला, पूरे सीतापुर डिस्ट्रिक्ट में वृक्षारोपण बड़ा काम कर रहे हैं। हमारा जो पचहत्तरवां ये अमृत महोत्सव चल रहा है, इसी अमृत महोत्सव के देखते हुए मैंने पचहत्तर सौ हर संकरी और पचहत्तर हजार पेड़ अपने सीतापुर डिस्ट्रिक्ट में लगाने का संकल्प लिया है, जिसमें कई हजार पेड़ मैं लगवा भी चुका हूँ, कई हजार हर संकरी भी लग चुकी हैं और रोज़ भी लग रही हैं, आज भी लगी हैं। तो ये इस तरह का जब बीड़ा उठाए तो हर संकरी मतलब होता है पीपल, पाकड़, बरगद को तीनों एक साथ लगाना। उससे क्या होगा कि हमारा वहाँ का वाटर लेवल सुधरेगा, सराउंडिंग वाटर सुधरेगा और ऑक्सीजन का सबसे ज़्यादा उस उत्सर्जन करने वाले पौधे हैं, तो ज़बरदस्त तरीके से ऑक्सीजन ये देने वाले हैं। उससे हमारी जो ओजोन परत जो फट रही है और बहुत बड़ी जो विश्व पर्यावरण जो आजकल डिसबैलेंस हो रहा है, उसको बैलेंस करने के लिए ये पीपल, पाकड़, बरगद या इस तरह के जो औषधि पेड़ हैं जिनकी उत्सर्जन सरकार बहुत ज़्यादा है, उन्हीं को हम लोग लगाने का हम प्रयास कर रहे हैं। जिसमें नीम पेड़ है, सहजन है, कुछ आयुष के भी प्लांट में लगा रहा हूँ। इस तरह के पूरे डिस्ट्रिक्ट में बहुत ज़बरदस्त तरीके के प्लांटिंग प्लांटेशन हो रहा है और एक पेड़ एक व्यक्ति, ये मैंने बीड़ा उठाया है। एक पेड़ एक व्यक्ति लगाएगा, उसकी वो रखवाली करेगा, संरक्षण करेगा उसका, और महीने में एक बार उसका फोटो खींचकर क्लिप लेगा, सेल्फी लेकर के जो ऐप मैंने बना रखा उस ऐप पर वो भेजेगा। ये लगातार काम हो रहा है। तो उससे मुझको लगता है कि जितने पौधे लग रहे हैं उसमें मैक्सिमम पौधे संरक्षित सुरक्षित रहेंगे। इस मिशन के साथ मैं काम कर रहा हूँ।
बिल्कुल, राजनीति में आप अपना गुरु किसे मानते हैं, किसे प्रेरणा स्रोत मान के आप राजनीति में आए?
राजनीतिक गुरु, मैं सच बताऊँ ईमानदारी से, जब अटल बिहारी वाजपेयी से मैं कई बार मिलने का सौभाग्य प्राप्त हुआ, क्योंकि हमारे क्षेत्र से MLC वो सांसद रहे हैं, तो जब उनसे सब मिलते थे तो उनकी सहजता, सरलता, मैं सैल्यूट करता हूँ। मैं बहुत धन्य हूँ कि वो हमारे भारत में पैदा हुए और ऐसे राजनेता को जब पा करके बगल में बैठते थे, जो उनकी एक स्माइल होती थी वो देख करके आज भी मतलब उससे बड़ा प्रेरित हो रहता हूँ। और उनकी चमक जो चेहरे की थी, अच्छी एज होने के बाद भी, और इतने भाव से बात करते थे और सबका बड़ा ख्याल रखते थे। जब चलने लगते थे तो आपस गाड़ी है कि नहीं, कैसे जाओगे, ये बड़ी बात थी। इतना बड़ा नेता, इतने सारे लोग, सबके हाल चाल लेना, ये कितनी बड़ी बात हुआ करती थी। तो मुझको लगता है उनके जो, जो जन संभावनाओं और जन लोग, आम जन के लिए उनकी जो भावनाएं थी, तो मुझको लगा कि इससे अच्छा कुछ हो ही नहीं सकता है। अगर मैं भी इसमें एक कदम आगे बढ़ करके समाज सेवा में लोगों लग जाएंगे तो इससे बड़ा कुछ हो नहीं सकता। तो उनको देख करके मैं प्रेरणा स्रोत रहे हैं और मैं उनको बहुत सम्मान करता हूँ।
हर व्यक्ति के जीवन में एक, एक ऐसा किस्सा होता है जो कि काफ़ी कठिनाइयों से निकला होता है और वो प्रेरणा भी देता है। हम चाहेंगे कोई ऐसा किस्सा बताइए आप हमारे दर्शकों को जो कि उनको प्रेरणा दे और आपसे सीख भी मिले उन्हें।
देखिए, मैं सबसे अपने युवाओं से बात करना चाहूँगा कि युवा वर्ग और कोई भी वर्ग हो, चाहे हमारे बुजुर्ग हों, चाहे हमारे युवा हों, चाहे हमारे छोटे बच्चे हों, मैं तो तीनों वर्ग से साथ रहता हूँ, रोज़ रहता हूँ, प्ले ग्रुप से लेकर के, और बुजुर्ग हमारे प्रोफेसर हैं, वो उनकी साठ पैंसठ साल उम्र होगी, और जो छोटे बच्चे हैं उनकी उम्र तीन से पाँच साल होगी। तो सारे वर्ग से जुड़ा रहता हूँ और रोज़ जुड़ता हूँ, और अमीर गरीब से जुड़ता हूँ। तो मुझको लगता है हर व्यक्ति को सुबह जब उठे उसके दो, इन दो हाथों में काम होना चाहिए। पहला, अगर जो जितना भी युवा वर्ग है, अगर हमारे पास काम नहीं तो इसका मतलब हमारे अंदर काम न करने की एक प्रवृत्ति बनना बहुत खतरनाक है। इसलिए सुबह उठे तो हमारे पास काम हो, और जब काम होगा तो हम उठेंगे, नहाएंगे, धोएंगे और टाइम से तैयार होंगे और खाना वाना खा करके निकलेंगे अपने काम पर।
ये पॉजिटिविटी है। अगर एक भी दिन मुझको लगता है कि किसी व्यक्ति को अगर काम नहीं कर रहा हो, घर से बाहर नहीं निकल रहा है, वो दिन वो करता क्या, कैसे कटता होगा, आज तक ये सोच करके मैं घबराता हूँ कि कैसे कैसे लोग, युवा लोग घर में रह करके एक दिन गुजार लेते हैं। मैं अपनी लाइफ का एक सिंगल डे आज तक घर में नहीं गुजारा हूँ सुबह से शाम तक। सुबह उठ हुआ है, मैं अपने काम पर निकला हूँ, चाहे होली हो चाहे दीपावली, कोई छुट्टी नहीं किया। और हमारी बेटी भी इसी तरह काम करती है, हमारी बेटी आई सर्जन है। मैं जानकर बड़ा ताजुब होगा कि आई सर्जन होने के बावजूद भी साल में उसने भी एक छुट्टी नहीं की, हमारे दामाद जी भी छुट्टी नहीं किया, हमारे बेटा भी छुट्टी नहीं किया, और वो भी छुट्टी नहीं करते। हम जितने भी लोग हैं, हम छह लोग लगातार सुबह से लेकर शाम तक कम से कम 12 से 15 घंटे सबके काम करने के प्रवृत्ति है। उसकी वजह से पूरा समाज को देने की प्रवृत्ति जब बना रहते हैं, और मुझको लगता है जिस व्यक्ति के अंदर ईमानदारी समाज को देने की प्रवृत्ति है, वो अपने आप काम करते ही करता ही है और उसको कोई घर में रोक भी नहीं सकता है। तो हर व्यक्ति अपने काम करने की प्रवृत्ति को देखते हुए काम करे। दूसरा, समाज की सेवा मैं कैसे कर सकता हूँ या कैसे कर सकती हूँ, इसके लिए काम करे। अगर जो दशांश होता है, हमारी हिंदू संस्कृत में कहा गया है कि जो भी हम कमाई करें, चाहे समय का हो और चाहे पैसे का हो, दशांश हमको दान देना चाहिए। दशांश मतलब होता है कि कम से कम अगर जो 24 घंटे में कम से कम 2 से ढाई घंटा हमको समाज और राष्ट्र के लिए देना चाहिए। अगर मैंने आर्थिक रूप से मैं मजबूत हो रहा हूँ तो उसका भी दशांश हमको समाज के प्रति लगाना चाहिए, तभी वो चाहे समय हो आपके काम आएगा और चाहे वो धन हो वो भी आपके काम आएगा, जब दशांश खर्च करेंगे तो। अगर नहीं खर्च करेंगे तो चाहे पैसा हो और चाहे समय हो, किसी न किसी रूप में वो निकलेगा, ये पक्का जान लो। तो मुझको लगा हर व्यक्ति को सुबह उठे तो उसके पास काम होना चाहिए, और कम से कम तो आठ घंटे से कम काम है तो उसका मतलब वो कुछ कर ही नहीं रहा, वो गंदा वर्ड बोलते हैं कि वो निकम्मा टाइप का है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। हर व्यक्ति को काम करना ही करना चाहिए। अगर सोच लेगा तो काम की हमारे हिंदुस्तान में भरे पड़े हैं, कोई मेहनती आदमी आज तक घर में कभी भी उसके पास काम ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता। मैं ये मानने के लिए तैयार हूँ। और कोई भी बच्चा अगर पास होना चाहता है तो ये कह दे कि स्कूल में हमको टीचर अच्छे नहीं मिले, हम बीमार हो गए थे, ये बहुत सारे जो बहाना ढूंढते हैं, ये भी मानने के लिए नहीं तैयार हूँ। अगर बच्चा पढ़ना चाहता है तो सेल्फ स्टडी करके थोड़ा स्कूल से सपोर्ट मिल जाएगा, सेल्फ स्टडी करेगा, अच्छे मार्क्स साथ, अच्छे नंबर साथ पास होगा और भरोसे साथ पास होगा और कॉन्सेप्ट क्लियर करते हुए पास होगा, क्योंकि वो खुद पढ़ रहा है। जब बच्चा खुद पढ़ेगा तो वो कॉन्सेप्ट क्लियर उसका होता है। टीचर पढ़ाते हैं तो कॉन्सेप्ट क्लियर में उसको सहायता करते हैं या वो सपोर्ट करते हैं। जब बच्चा अपने आप पढ़ने की कोशिश करता है, समझने की कोशिश करता है, तो बच्चा और अच्छे से अपने आप तैयारी कर लेता है। मुझको लगता है उसका जो भरोसा होता है और टॉप लेवल का होता है।
MLC चुनाव में आपको सीतापुर से 98% वोट मिले, आपने ऐसा सोचा था कि आपको इतना प्यार मिलेगा जनता का?
मैं इतना तो नहीं सोचा था, ईमानदारी से बात थी, इतना तो नहीं सोचा था, लेकिन ये बड़ी बात थी कि 99.4% पोलिंग हुई, ताकि विपक्ष ये न कह सके किसी को नहीं डलाया गया। 4000 में कुछ 26 वोट नहीं पड़े थे, और उसके बाद में 98.5 परसेंट वोट मिलना, ये मैं तो ऊपर वाले धन्यवाद देता हूँ और पूरी पार्टी को धन्यवाद देता हूँ कि पार्टी की नीतियों को, पार्टी के विचारों को, जो निष्पक्ष जो विकास परक हमारी नीतियाँ थी उसको लोगों ने स्वीकार किया और उसी के स्वीकारता में हमको ज़्यादा इतने ज़्यादा वोट मिले कि हमारे योगी जी का जो बुलडोज़र है, योगी जो अपराध को बिल्कुल ज़ीरो करने की जो उनकी व्यवस्था चल रही है, सिस्टम चल रहा है, उसकी वजह से आपने देखा होगा हर लड़की अपने घर से जब निकलती है तो समझती है कि मैं सुरक्षित जा रही हूँ, सुरक्षित वापस आऊँगी, और उनके पेरेंट्स उससे ज़्यादा कॉन्फिडेंट रहते हैं। वरना पहले घर से अगर लड़की निकल रही है, सुरक्षित घर पहुँच पाएगी नहीं पहुँच पाएगी, कोई भरोसा नहीं होता था। आज हर लड़की घर से बाहर निकलती, कॉन्फिडेंस होकर निकलती, चाहे रात में बारह बजे निकलना हो चाहे दो बजे निकलना हो, और जाएगी आएगी, कोई डर नहीं दिमाग में नहीं आता है। व्यापारी लोग या कुछ थोड़ा जिसको पैसे वाले होते हैं वो घर से बाहर निकलते हैं, उनको भी डर नहीं लगता है कि हमारा अपहरण हो जाएगा, कौन हमको अदरवाइज हमको चीट करेगा, वो भी उनका डर खत्म हो गया। तो समाज हमारा भ्रष्टाचार और भय मुक्त है, इस वजह से इतने ज़्यादा वोट मिले। ऐसा नहीं कि हमको वोट मिले, हमको वोट मिले हमारी पार्टी की नीतियों को, इस वजह से लोगों ने एक तरफा वोट दिया। ऐसा नहीं, उस समाज में हर तरीके के लोग थे, मुस्लिम भी था, यादव भी था और हिंदू भी थे, हर जात के लोग थे। लेकिन हर जात ने खुलकर सपोर्ट इसलिए किया कि हमारी सरकार की नीतियों को उन्होंने स्वीकार किया, स्वीकार करते हुए उन्होंने बम्पर वोट दिए। 98.5 परसेंट अभी तक का अपने विधान परिषद का इतिहास है कि इतने ज़्यादा वोट कहीं किसी विपक्षी पार्टी को या किसी सत्ता पक्ष को इतने नहीं मिले आज तक। तो मैं तो धन्यवाद देता हूँ जनता को, धन्यवाद देता हूँ पार्टी को कि उन्होंने इतनी बढ़िया नीतियाँ चलाई और उसकी वजह से जनता ने इतनी ज़बरदस्त तरीके से वोट दिया जनप्रतिनिधियों ने।
तो अब आपको जिता दिया जनता ने, आपके ऊपर बड़ी जिम्मेदारी है, तो आपके क्या प्लान्स हैं अपने जिले के लिए?
देखिए, सबसे बड़ा हमारा जो प्लान चल रहा है वो चल रहा है कि नैमिषारण्य और मिश्रिख को अपना विश्व स्तरीय बनाना। जिस तरह हमारा अभी हमारे योगी जी ने, माननीय मुख्यमंत्री जी ने आदेश मतलब उसको घोषणा भी किया है कि जिस तरह बनारस का और अयोध्या का विकास हो रहा है उसी तर्ज पर हम अपना नैमिषारण्य और मिश्रिख का डेवलपमेंट करेंगे। ये मैं पहले दिन से जब से मैं इलेक्शन लड़ने गया था हर इंटरव्यू में हर उसमें बोलते थे और लिखित रूप में मैं सबको भेजा भी तो और उसका संज्ञान लिया गया। और माननीय मुख्यमंत्री हमारी सरकार की नीतियाँ ऐसी हैं कि जितने हमारे धरोहर हैं उनको पर्यटन स्थल घोषित करके या तीर्थ स्थल घोषित घोषित करके विश्व स्तर पर उनका बनाया जाए, जिसके लिए उन्होंने एयरपोर्ट के भी स्वीकृति दे दी कि अभी तो हेलीकॉप्टर सेवा चलेगी, बाद में एयरपोर्ट भी यहाँ पर बनेगा। ऐसी सरकार की नीतियाँ हैं। पहला। दूसरा, हरित क्रांति कैसे लाई जाए उसके लिए मैं हर संकरी और पेड़ों की और मैं सरकार लगातार वृक्षारोपण करवा रही है। मैं संरक्षित करने के लिए और वृक्षारोपण करने के लिए भी लगातार उस पर काम कर रहा हूँ। मुझको लगता है कि आज से पाँच साल के बाद जब एयर व्यू लिया जाएगा, जब हेलीकॉप्टर हो चाहे हमारा प्लेन जब नीचे लैंड करेगा, तो निश्चित है कि पूरा सीतापुर डिस्ट्रिक्ट हमारा खास करके पूरा हरित दिखाई पड़ेगा, क्योंकि नैमिषारण्य नाम ही उसका है। नैमिष धाम तो है, अरण्य खत्म है।
तो उस अरण्य को दोबारा डेवलप करने के लिए पूरी जनता और पूरे जनप्रतिनिधि पूरे जोर से लगे हुए हैं। आपको पाँच साल में उसी अरण्य जिस जो परिकल्पना हमारे साहित्यिक काल चली आ रही है, पौराणिक काल चली आ रही है, वो काल आपको फिर दिखाई पड़ेगा पाँच साल बाद।
जी, आप शिक्षा को बहुत करीब से देख चुके हैं, आप उसको बहुत समझते हैं, आपने शिक्षण संस्थान खोला है, कई कठिनाइयों का सामना करते हुए आपने अपनी पढ़ाई को पूरा किया है। तो आप इस क्षेत्र में कौन-कौन सी कमियाँ देखते हैं? क्योंकि इस वक्त सरकार कई योजनाएँ तो ला रही है, लेकिन अगर बात करी जाए छात्रों की तो कई छात्र अभी भी बेरोजगार हैं। वो काफ़ी पैसा लगा के पढ़ाई करते हैं, लेकिन उसके बाद भी उन्हें अच्छा रोजगार नहीं मिल पाता है। तो उसके लिए आप क्या कहेंगे? क्या उनके लिए व्यवसाय ज़्यादा बेस्ट है अगर उनको नौकरी नहीं मिल रही? क्योंकि आपने जिस तरह से अपना अनुभव बताया है कि आपने एक पूरी गुणा गणित के साथ अपने व्यापार को आगे बढ़ाया, तो क्या इसके लिए भी ट्रेनिंग दी जा सकती है छात्रों को कि जो अच्छे खासे पढ़े लिखे लोग हैं वो भी एक अच्छा व्यवसाय कर सकते हैं? आप इसे किस तरह से देखते हैं?
देखिए, दो चीज़ें हैं इसमें। आ, मैं ये मानने के लिए तैयार हूँ कि अगर जो बच्चा अपने आप से अच्छे से पढ़ाई, कॉन्सेप्ट शुदा पढ़ाई करना चाहता है और जॉब भी करना चाहता है, तो जॉब भी बड़ी अच्छी अच्छी मिलने के भरी पड़ी है जॉब। अभी मैंने जॉब फेयर का लगाया था अपने सीतापुर डिस्ट्रिक्ट में, ये पहला जॉब फेयर, जॉब फेयर था किसी जनप्रतिनिधि द्वारा जो लगाया गया था, जिसमें से करीब ट्वेंटी एट कंपनी आई थी, अट्ठाईस कंपनी आई थी और ढाई हज़ार लोग आए थे, जो हमारे बच्चे भी थे और काफ़ी एज वाले भी मैंने बुला रखा था लोगों को। ये पहला जॉब फेयर था जहाँ कक्षा आठ पास, कक्षा दस पास, कक्षा बारह पास लोगों को मैंने बुलाया था और ग्रेजुएशन भी थे, बीटेक भी थे, एमटेक भी थे, एमबीए भी थे। उन सारे बच्चों को बुला करके एक साथ उनको जॉब फेयर कराया, मतलब कंपनी के साथ रूबरू कराया गया, तो पाँच सौ तिरपन बच्चा हमारा सेलेक्ट हुआ एक दिन में। तो मुझको लगता है कि और अठारह साल की उम्र से लेकर के और बयालीस साल की उम्र तक के लोगों को बुलाया गया था और सारे अड़तीस साल को, बयालीस साल को, चालीस साल को, पैंतीस साल लोगों को जॉब मिली। तो मुझको लगता है जो रोज़गार करना चाहता है या जॉब करना चाहता है, तो रोज़गार के लिए कोई कमी नहीं, सरकार जगह जगह पर हम ऋण दे रही है और उनको प्रोत्साहन भी दे रही है, सब्सिडी भी दे रही है। जॉब की बात आ गई, जॉब जॉब फेयर लग रहे हैं और बच्चा जॉब करना चाहता है एक्चुअल में, तो जॉब मिलने के लिए अपार संभावनाएं भरी पड़ी। हमारा खुद की छः सौ कंपनी टाई अप है और बच्चा जॉब करना चाहता है तो मैं हर साल चार से पाँच हज़ार बच्चों को जॉब दिलाता हूँ और इस साल पिछले साल तो सात आठ हज़ार बच्चों को जॉब दिला दी थी। बच्चा जॉब करना चाहता है, हाँ, जब पढ़ाई करने का तरीका ठीक ठाक उसका है और यहाँ रेगुलर है तो जॉब भी रेगुलर करेगा, यहाँ रेगुलर नहीं तो जॉब भी रेगुलर नहीं कर पाएगा। तो हम तो ये सिखाता हूँ कि बच्चे की जो उपस्थिति है, उसकी प्रेजेंटेशन प्रेजेंट है तो वो अच्छी होनी चाहिए, अटेंडेंस बड़ी अच्छी होनी चाहिए। तो जितना अच्छा बच्चा रेगुलर है उतना अच्छा बच्चा जॉब में भी रेगुलर रहेगा, और यहाँ रेगुलर नहीं तो वहाँ रेगुलर नहीं होगा, क्योंकि कहीं ना कहीं उसका काम चोरी आ जाती है, कहीं ना कहीं उसके अंदर दिमाग में आ जाता है कि नहीं हम ऐसे ज़िंदगी जी लेंगे, तो ये बड़ा खतरनाक है। तो हर रोजगार भाई अपने हिंदुस्तान में अपार संभावनाएं भरी पड़ी हैं। कंपनियां हमसे मांगती हैं कि भाई हम दो हज़ार बच्चे दे दो, तीन हज़ार बच्चे दे दो, मैं नहीं दे पाता हूँ, बच्चे आ ही नहीं पा रहे हैं। कहीं ना कहीं उनके अंदर ये भावना आ गई कि नहीं ठीक हम रोटी वोटी खा के रह लेंगे, ये खतरनाक है।
इसको जागरूक करना पड़ेगा हमको। जब जागरूक करेंगे तो रोजगार की संभावना, अपार संभावना भरी पड़ी। हर व्यक्ति रोजगार पर हो सकता है। जैसे आप बता रहे हैं कि पढ़े लिखने के बाद जॉब नहीं है, जॉब भरी पड़ी है। आप जॉब करने वाले बच्चे कहीं ना कहीं जो आलसी प्रवृत्ति के बच्चे पैदा हो रहे हैं या उनके आलसी प्रवृत्ति पैदा हो रही है, उन आलसी प्रवृत्ति वाले बच्चों को जागरूक करके जॉब दिलाना, ये हमारा और सरकार का काम हो जाएगा। तब हमारा सरकार या हमारे राष्ट्र तभी संपन्न और समृद्ध हो सकती है जब वो बच्चे काम करना शुरू कर देंगे।
जी, आप हमारे दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे, क्योंकि आपने हर तरह की परिस्थिति देखी है, एक गरीब समय से आपने एक सफलतापूर्वक ये समय पे मुकाम पे पहुंचे हैं, तो आप दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
सभी दर्शकों मैं बताना चाहूँगा कि हम जहाँ पर भी हैं, जो भी काम कर रहे हैं, business कर रहे हैं तो business बड़ी ईमानदारी से करें, अच्छे से करें, मेहनत से करें। अगर पढ़ाई कर रहे हैं तो पढ़ाई भी बड़ी अच्छे से करें, मेहनत से करें। रेगुलरिटी हमारी बनी होनी चाहिए। अगर हमारी लाइफ में रेगुलरिटी है, मैं लगातार काम करने की प्रवृत्ति हमारे अंदर है, तो हमको कोई इस दुनिया में माई के लाल पैदा नहीं को फेल कर ले, चाहे business में हो, चाहे पढ़ाई में हो, चाहे जॉब में हो, हंड्रेड परसेंट हम सक्सेस होंगे ही होंगे, बशर्ते हम प्रवृत्ति अच्छी होनी चाहिए काम करने की, पॉजिटिव सोच के साथ काम करें और बड़े मस्त होकर काम करें। छोटा काम बड़ा काम कोई नहीं होता है, जो काम है वो सब हमारे अकॉर्डिंग हो, होगा जैसा हम चाहेंगे, बशर्ते हम लोग अपनी प्रवृत्ति को चेंज करते हुए अपने जो भी हम काम कर रहे हैं अच्छे से काम करने की कोशिश करें और रेगुलर रहें। इस बात के लिए सभी को धन्यवाद, आपकी टीम को, प्राइम टीम को बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग बहुत अच्छे हैं भाई, सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you, thank you.
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और अपने जीवन के संघर्षों को हमारे दर्शकों के साथ साझा करने के लिए। तो आज हमारे साथ पवन सिंह चौहान जी, जो कि सीतापुर से MLC निर्वाचित किए गए हैं, वो हमारे साथ जुड़े थे। उन्होंने अपने जीवन के संघर्ष, अपनी कहानी बताई। आशा करते हैं आपको प्रेरणा मिली होगी। अगले एपिसोड में मिलेंगे एक और shakhsiyat के साथ, तब तक देखते रहिए Prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।